हेलो एनिम फैमिली, मुझे आपके कान्हा को आपके पास लाने में थोड़ा सा समय लग गया और ज़िम्मेदारी मेरी ही है कि मैं थोड़ा लाने में लेट हुई, लेकिन अब बिना देरी किए बात करते हैं अपने लड्डू गोपाल के बारे में। इस मैंने देखा कि मैं सबके मतलब स्टेटस देख रही थी कि सबने अपने बच्चों को सजाया, तो बिल्कुल तैयार किया, कान्हा के उन्हें कपड़े पहनाए, मक्खन खिलाया और हांडी सारे मतलब उन्होंने सारी एक्टिविटीज़ की जो भी इस त्यौहार पर की जाती हैं। तो मुझे भी लगा कि यार मुझे मतलब बड़ी नहीं होना चाहिए था, मुझे भी छोटी होना चाहिए था, है ना। और फिर मैं भी कुछ कुछ ऐसे बनती, मतलब कान्हा बनती, राधा बनती, लेकिन कोई नहीं, हमने आपके करेक्टर्स को कान्हा और ये सब बना दिया है, तो आप वो आगे देखेंगे वीडियो में। लेकिन कान्हा के बारे में आप खुद जानते हैं कि जो हमारे कान्हा रात्रि बारह बजे सारे बंधनों को तोड़ के जन्मे थे और इस रोज़ अच्छाई जन्म लेती है। आप देखते हैं कि अगर आप कान्हा के जीवन को बहुत ध्यान से देखेंगे तो आपको सारे उत्तर मिल जाएंगे और आप कभी भी निराश नहीं होंगे, क्योंकि भक्ति में बहुत सुकून मिलता है और बिना ईश्वर की मर्ज़ी के कहते हैं कि पत्ता भी नहीं हिलता, तो सही भी बात है। और अब ईश्वर की मर्ज़ी है कि आप और हम मिले और अब ईश्वर का नाम लेके करते हैं जन्माष्टमी का ब्लॉग शुरू। मतलब आपके फेवरेट कैरेक्टर्स को आप देखिए। मैं मिलती हूँ आपसे बाद में।
जब जीवन में इतना कष्ट लिखा हो तो इंसान थक कर रोता ही है। ऐसे में कौन देता है सहारा? कोई भी नहीं, ना हाथ ना प्यार। कैसे लड़ेगी एक मजबूर नार?
जिसका कोई नहीं, उसके स्वयं हम है ना। तुम घबराते क्यों हो जब तुम्हारा सीधा शाम से नाता है? मुरली वाला सब बिगड़ी बना देगा।
और ये कहकर कान्हा गायब हो जाते हैं। कान्हा की ये बात सभी के कानों में गूंजती है और तीनों सखियां उठकर एक दूसरे के पास आती हैं और एक दूसरे के आंसू पोंछती हैं। सुना ना तुम सबने, अभी अभी कान्हा ने क्या कहा था? हाँ सीता, हमने भी सुना। हाँ सीता, हमारे कान्हा आज खुद हमें दर्द से निकालने आए थे। कान्हा बोली, जिसका कोई नहीं उसके कान्हा है, और आज जन्माष्टमी है, हमारे कान्हा का जन्मदिन। आज दही हांडी के साथ कान्हा का स्वागत करेंगे। हाँ सीता, जब कृष्ण जी जन्मे थे तब बुराई की जेल के ताले टूटे थे। आज कान्हा स्वयं हमारे सामने आकर जिंदगी के गम की जेल के ताले टूटेंगे, जरूर टूटेंगे। आज तो जोरों शोरों से जन्मदिन मनेगा। मैं अभी सारी तैयारी करती हूँ और मैं मेरे कान्हों का प्रसाद बनाने जाती हूँ। कृष्णा को मिश्री मावा बहुत पसंद है। और दोनों जश्न की तैयारी करने चली जाती हैं। और मैं जाती हूँ मेरी कृष्णा और राधा की जोड़ी को बनाने। सीता पारस और परी के कमरे में जाती है और देखती है कि दोनों एक दूसरे के बाल फाड़कर बुरी तरह लड़ रहे थे।
अरे अरे अरे, ये क्या? दो प्यारे दोस्तों के बीच ऐसी लड़ाई?
मम्मा, परी बहुत बुरी है। आज से इसका और मेरा रिश्ता खत्म।
मम्मा, मुझे भी पारस से बात नहीं करनी। हाँ। और दोनों मुँह फुलाकर एक दूसरे से पीठ मोड़कर खड़े हो जाते हैं। <laughs> अब आप क्यों हंस रही हो? हाँ आप भी पारस की तरह बुरी हो। एकदम मेरे राधा कृष्ण की तरह लड़ते हैं मेरे दोनों नटखट बच्चे। अब ये राधा कृष्ण कौन है? मैं अब कोई और दोस्त नहीं बनाने वाली मम्मा। एक तो ये पारस ने मुझे तंग कर रखा है। सीता तभी पारस और परी को पास लाकर उन्हें सामने लगी बड़ी सी राधा कृष्ण की तस्वीर लगी दिखाती है। ये है ये है अलबेला मुरली वाला, कृष्णा मेरा, और जो इसके साथ है, इसका इश्क ज़रूर रहा आधा, पर वो है सिर्फ़ कान्हा की राधा। परी और पारस को कहानी अच्छी लगती है और वो फिर से मान जाते हैं। बच्चों, आज ही कान्हा बुराई का अंत आसमान से एक तेज रोशनी के ज़रिए सीधे अपनी माँ की कोख से बाहर आए थे। इसलिए आज हम सब उनका हैप्पी बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे। और मेरी राधा और कान्हा बनोगी तुम? और सीता दोनों को सुंदर राधा कृष्ण की पोशाक देती है। यार, एक तो सीता के यहाँ जाने में पहले ही इतनी देर हो गई है, ऊपर से नयन का भी कोई ठिकाना नहीं है। अरे मेरे नटखट लल्ला, कहाँ छिपा है ऋतु? अब तो बाहर आ जा, कितना तंग करेगा अपनी माँ को? और शिवानी नयन को ढूंढती हुई रसोई घर की ओर जाती है तो वहाँ का नज़ारा देख शिवानी की हँसी निकल जाती है। वह बहुत हंसती है। सामने उसका बेटा नयन माखन का बर्तन लेकर फर्श पर माखन बिखेर बिखेर कर दोनों हाथों से खा रहा था। नयन के ठीक पीछे कान्हा की माखन खाते हुए की तस्वीर लगी थी। तभी शिवानी भी कैमरा लेकर नयन की इस पोज में फ़ोटो खींचती है। हाय रे मेरा नटखट कान्हा, अब जल्दी चल यहाँ से, हमें सीता मासी के यहाँ जाना है। और शिवानी नयन को छोटा कान्हा बनाकर वहाँ पहुँचती है। शिवानी, गीत, सीता, अनुपमा सबसे मिलती है। तभी पारस और परी कृष्णा और राधा बनकर तैयार होते हैं और सबके आगे आते हैं। सब एक टक बस उन्हें देखते रह जाते हैं। तभी शिवानी पारस को बंसी देती है। हाय मेरे बच्चों, चलो अब दही हांडी का प्रोग्राम करते हैं। और चारों सुंदर लड़कियाँ जाकर राधा बनकर आ जाती हैं। एक मिनट, हम तो राधा बन गए, मगर हम सबके कान्हा कहाँ हैं?
हम सब यहाँ हैं।
और भीड़ में से आवाज़ आती है, इतने कान्हा वहीं खड़े मुस्कुरा रहे। श्लोक, शर्मन, मयंक और राघव सब कान्हा के लिबास में जम रहे थे। सब अपनी अपनी राधा से जाकर गले लगते हैं।
नयन बेटा, कर हर मैदान फतेह। चल, वो जो हांडी ऊपर लटक रही है ना, बस वही टारगेट है तेरा। उसमें ढेर सारा मक्खन है। Go and attack. Okay daddy. माँ, मैं भी माखन खाकर आया।
और नयन फटाफट वहाँ हांडी के नीचे खड़े झुंड पर चढ़कर हांडी तोड़ देता है और वहीं ऊपर चढ़ा चढ़ा दही माखन खाने लगता है। सब ये देखकर बड़े खुश हो रहे थे और फिर बारी थी पारस और परी यानी राधा कृष्ण की जोड़ी की रासलीला करने की। सब लोग एक साथ खड़े होते हैं और पारस कभी बंसी बजाकर तो कभी परी को छेड़कर राधा कृष्ण की तरह नृत्य कर रहे थे। देख रहे हो शर्मन, दुख के बादल छट रहे हैं।
हाँ सीता, कान्हा है ना, जब जब वो अपनी मुरली बजाएगा, जीवन में उतना ही सुख बरसेगा।
तो दोस्तों, आप सब भी याद रखना, सुख में तेरा कोई ना हो, पर दुख में वो कान्हा तेरे काम ज़रूर आएगा।
और हाँ, खुशियाँ और गम ही तो ज़िंदगी है। आज काले बादल हैं तो कल सवेरा तो हो ही जाना है। हैप्पी जन्माष्टमी टू ऑल।
अरे अरे, डांस तो करो, मैं तो नए स्टेप्स भी सीखी थी। वो कृष्णा है, गाना है।
<laughs>
राघव, एक कान्हा जैसा बच्चा तो हम भी डिजर्व करते हैं ना?
कोई बात नहीं अनुपमा, उसकी मर्ज़ी के बिना कुछ नहीं हो सकता। मगर सबका साथ अगर होगा तो शायद हर दुख से हम उभरे।
ठीक कहा। So happy Janmashtami to all of you guys. Please keep supporting and loving us. और फिर सभी राधा कृष्ण की जोड़ियाँ अटखेलियाँ करते हुए अपने कान्हा का जन्मदिन मनाती हैं और तभी पारस परी सीता के पास जाते हैं।
मम्मा, हम दोनों नलायकों ने भी कुछ किया है।
<laughs> क्या? और परी कान्हा का केक लाती है और सब खुश होकर उनके जन्मदिन का केक काटते हैं। हैप्पी बर्थडे टू यू हमारे Kanha. Keep blessing us. Thanks for watching Anim Family Official. Enjoy your day.
Hello anim family, welcome back to our new vlog. और आज के इस व्लॉग में मैं आपको मिलवाने लाई हूँ आपके फेवरेट मेल करेक्टर से। और वो मेल करेक्टर कौन-कौन है आप जान ही गए होंगे, फिर भी मैं आपको नाम बता रही हूँ। आपका फेवरेट कनिष्क, मयंक, शर्मन और बाकी को आप खुद आगे वीडियो में देखिए। तो सुनिए इनकी बातें, देखिए इनकी मुलाकातें, और मैं मिलती हूँ आपसे जब आप इनसे मिल लोगे उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। तो जब तक देखिए।
दोस्तों, मेरा इतना शांत स्वभाव आप सबको आश्चर्य में डाल रहा होगा ना कि आखिर कैसे इतना गुस्सैल और हर वक्त अपनी सीता से लड़ने वाला शर्मन इतनी आराम से बैठा है। मेरे दोस्त लोग आ गए शायद। आओ दोस्तों, मैं बस तुम्हारे ही इंतज़ार में बैठा था। सब ठीक है ना शर्मन? ये तुमने अचानक से सबको इकट्ठा किया? हाँ यार, तेरी भाभी का तो दिल ही बैठ गया था। पूछ रही थी शिवानी, शर्मन भैया ठीक तो है ना? शिवानी भाभी भी ना बहुत चिंता करती है। खैर, उनको मेरी ओर से राखी ज़रूर विश करना। सामने जो लोग हमें देख रहे हैं, एक बार इनसे बात कर भाभी से राखी बंधवाने ज़रूर आऊँगा। अरे हाँ, ये सब भी तो यही है।
अरे वाह, हम दोनों तो एकदम सेम सेम है। <laughs> अरे नहीं नहीं बड़े भैया, एक जैसे कहा, मुझे भी कनिष्क जितना प्यार पाने में वक्त लगेगा। पर क्या है ना कि आप हैं ही सबके इतने फेवरेट कि मुझे भी आपके जैसा ही चेहरा दे दिया। <laughs> हाँ हाँ जच रहा है तुम पर दोस्त। दोस्तों आओ बैठो मेरे साथ, आज हम सब हमारी फैमिली से रूबरू होने आए हैं। अरे वाह, ये तो मेरा और नीलम का पसंदीदा काम है, अपने परिवार से बातें करना। हेलो दोस्तों, क्यों मिस कर रहे हो ना अपनी नीलम को? अरे क्या हुआ है शर्मन, काहे ऐसे टुकुर टुकुर देख रहे हो? सोच रहा हूँ कि हम सब खुद से पहले हमेशा अपनी पत्नियों के बारे में ही बात करते हैं, है ना? कितनी अच्छी बात है ये। हाँ शर्मन, मैं भी अपनी गीत के साथ उन सबसे मिलना चाहता हूँ जिन्होंने हमें बनाया है, पसंद किया है, मगर अभी मेरी गीत बहुत डरी सहमी रहती है। शर्मन, मेरी गीत उन काले अंधेरों से निकल कर आई है जहां उसका दम एकदम घुट चुका था, पर मैं अब उसके जीवन का उजाला बनना चाहता हूँ। एकदम सही बोला तुमने श्लोक, जब हमारा प्यार बिखरा हुआ होता है तो उस आदमी के लिए सबसे बड़ी चुनौती होती है अपनी पत्नी या प्रेमिका को फिर से समेटना, और उसे समेटते हुए कभी-कभी हम आदमी लोग खुद भी बिखर जाते हैं, मगर हिम्मत रखना ही तो हमारा काम है। आखिर हम लोग परिवार को अपने कांधे का सहारा जो देते हैं। एकदम सही बात बोली मयंक भाई तुमने। मर्द हमेशा परिवार को कांधे देने में इतना व्यस्त रहता है कि उसके कांधे में होने वाले दर्द को भी महसूस करने का उसके पास वक्त नहीं होता, और ऐसे में जब थोड़ा समय मिलता है तो हम सब यार एक साथ इकट्ठा होकर यो सुख दुख बांट लेते हैं अपना। दोस्तों, सीता के साथ रिश्ते में मैं बहुत जगह बुरा रहा, मगर सच कहूं तो उस वक्त मैं इतना कमजोर था कि मुझे जरूरत थी किसी की कि कोई मुझे सहला कर एक बार कहे, शर्मन बाबू थक गए हो ना, चलो अब थोड़ा आराम कर लो। मेरी दोस्त मेरी नहीं रही, मेरी पत्नी और मेरे बीच विश्वास डगमगा गया था, और प्रेमिका वो तो धोखेबाज निकले। उस वक्त मैं बहुत अकेला पड़ गया था। मैं महसूस कर सकता हूँ तुम्हारा दर्द दोस्त। अनुपमा और मेरे रिश्ते के बीच जो उतार चढ़ाव रहा था वो भी इतना ही जानलेवा था। जब जीवन में हम कमजोर पड़ते हैं तो हमें हमारे साथी की जरूरत होती है, और अगर मनमुटाव उसी साथी से हो जाए तो आदमी टूट जाता है। दोस्तों, इतनी इमोशनल बातें सुन मैं बस यही कहूंगा, भले ही कितने ही उतार चढ़ाव क्यों ना हो, मगर फिर भी अगर हम पति लोग अपनी पत्नियों के लिए हिम्मत और ढांढस की मिसाल हैं तो हम कमजोर नहीं पड़ेंगे। और एक वादा करते हैं आज कि अगर कमजोर पड़े तो बेखौफ और बिना संकोच के जाकर सीधे उन्हें ही कहेंगे कि डार्लिंग आज प्यार से सहला दोगी तो नींद आ जाएगी, बहुत दिन से ठीक से सो नहीं पा रहे हैं। हाँ कनिष्क, एकदम ठीक कनिष्क। दोस्तों, आज हम इकट्ठा इसीलिए हुए हैं कि कभी-कभी कहानियों में हमारे पहलू आप लोग शायद पहचान नहीं पाते हैं, मगर दर्द, तकलीफ, संघर्ष, प्यार, परवाह और साथ दोनों ओर से ही होता है। चाहे वो पति हो या पत्नी, प्रेमी हो या प्रेमिका, आदमी हो या औरत, यही जीवन है। इसकी गाड़ी आदमी और औरत के दो पहियों से चलती है, एक भी जरा धीमा हुआ तो बस तो बस एक्सीडेंट हो जाएगा।
<laughs> धड़ाम, बदमाश है यहाँ सबके सब। तो दोस्तों, हमारी टीम हमारे अपने हर उस चीज का ध्यान रखते हैं जो आदमी और औरत दोनों को बराबर रखती है। तो anim family vlog को thanks कि यहाँ हमें बुलाकर ये कहने दिया कि भैया हम मर्द हैं तो क्या हुआ, दर्द तो हमें भी होता है। हाँ हाँ, मर्द को भी दर्द होता है। तो गाइज इतने अमेजिंग मैसेज को और चैनल को खूब शेयर करें और हमें प्यार दें, समझे?
तो दोस्तों, आप अपने फेवरेट करेक्टर्स की बातें सुन चुके होंगे और उन्होंने आपसे क्या कहा है ये भी आप जान गए होंगे, और मैं आशा करती हूँ कि आप उनकी बात मानोगे। तो मैं मिलती हूँ आपसे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching. Hello anim family, welcome back to our new vlog. और आज के इस व्लॉग में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कहानी से अलग की कहानी। और पिछले वीडियोस पे कमेंट बॉक्स में मैंने आपका गुस्सा देख लिया था, क्या करें, लेट हो जाते हैं थोड़े बहुत, है ना। तो आपकी भी गलती नहीं है, आप वीडियोस को, आप इन सारे करेक्टर्स को प्यार करते हैं तो आपसे भी हो जाता है, कोई बात नहीं है। कहानी में ना इतने सारे विलेन आ गए कि हमारे हीरो हीरोइन प्यार ही नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि कभी हीरो गायब हो जाता है तो कभी हीरोइन को गुंडे उठा कर ले जाते हैं। लेकिन अब आने वाला है कुछ नया ट्विस्ट। मगर मगर हमारे इस चैनल पर, anim family vlog चैनल पर प्यार का ही ट्रैफिक होगा, जिसमें सांसों की गाड़ियां रुकेंगी और दिल का सिग्नल जाम होगा, और तो और इश्क का ही भोंपू बजेगा। तो फिर ठीक है, वेट किसका कर रहे हो यार, चलो एंजॉय करते हैं एक साथ।
गीत गुनगुनाते हुए कपड़े प्रेस कर रही थी। बेपनाह प्यार है आजा, तेरा इंतजार है आजा, सुना सुना लम्हा लम्हा मेरी राहें तन्हा तन्हा। श्लोक दरवाजे की ओट में सब सुन रहा था और गीत की इतनी दर्द भरी आवाज सुनकर वो रो देता है।
आह, ये तुम्हारी आवाज का दर्द गीत। <laughs>
श्लोक वहां से चला जाता है। गीत नम आंखों से गुनगुनाते हुए अपनी प्रेस खत्म कर श्लोक के कपड़े वहीं रखकर चली जाती है।
कितना सब जानती है ना गीत कि श्लोक को कौन सी शर्ट पसंद है, उसके साथ कौन सी पैंट चलेगी, कितना सब कर लेती है पागल। मैं जाहिल तो ठीक से सोच भी नहीं पाता हूँ कि आज क्या पहनूं।
और बड़बड़ाता हुआ श्लोक अपना हाथ शर्ट के अंदर डालता है तो उसका हाथ किसी और ही हिस्से में घुस जाता है, जो कि शर्ट का फटा हुआ हिस्सा था। श्लोक हैरान सा होकर देखता है कि उसकी कमीज तो सामने से जली हुई है, जिसमें आर पार देखा जा सकता है।
गीत, ये क्या कर दिया मेरी गीत, ये मेरी फेवरेट शर्ट थी यार।
गीत श्लोक के पास नहीं आती। श्लोक दूसरी ओर जाता है जहां गीत फिर से गुनगुना रही थी। आकर मुझे तुम थाम लो, मंजिल मेरी देखे रास्ता मुड़कर जरा तुम देख लो, ऐसा मिलन फिर हो न हो। और पीछे से जाकर गीत को बाहों में कसकर थामता हुआ उसकी गर्दन को चूमता है। गीत थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होकर दूर हो जाती है।
कौन है वो? सच बताना।
कौन कौन है श्लोक?
जिसको अपने गाने के ज़रिए तुम पुकार रही थी।
ये सब क्या बोल रहे हो तुम श्लोक?
मैं यही हूँ और आवाज़ में दर्द भी है। तो फिर ये गाना गाते हुए तुम इतनी कैसे खो गई थी कि तुम क्या छुपा रही हो?
श्लोक हुआ क्या है? तुम चिल्लाई क्यों? श्लोक गीत के सामने गुस्से से अपनी कमीज फेंकता है।
देखो, ये नक्शे वाली शर्ट। गीत तुमने इसको जला दिया। ये मेरी फेवरेट शर्ट थी यार। ओह नो क्या हुआ गीत? ध्यान कहाँ था तुम्हारा?
ये कमीज, ये मैंने कैसे जला दी? मैं तो सब काम ठीक से करती हूँ, पर ये मैंने कैसे किया? I am sorry श्लोक, मैंने बहुत ही बड़ी गलती कर दी ना। बुरी हूँ मैं, बहुत बुरी।
अरे अरे गीत, अब बस बस यार, मैं तो मज़ाक कर रहा था। तुम तो सीरियस ही हो गई। मैं तो जस्ट कोशिश कर रहा था कि टीवी सीरियल वाले पति पत्नी जैसे होते हैं ना, ठीक वैसा ही बनने की। गीत कैसे करते हैं ना वो? तुमने मेरे सामान को हाथ कैसे लगाया? मेरे कपड़े कैसे जलाए? <laughs>
मगर गीत तो हंसने के बजाय रो देती है।
गीत गीत गीत। अरे बाबा सॉरी क्या कर दिया मैंने? गाओ ना गीत, तुम वही गाना गाओ। बाबा, मैं तो बस मज़ाक कर रहा था। आ, मेरी बाबू, मत रो ना।
श्लोक गीत को छाती से चिपकाता है, मगर गीत का तो रोना रुक ही नहीं रहा था।
छी छी, रो रो कर अपनी सारी गीली नाक मेरे ही पहुँच देना। पता नहीं, इतनी प्यारी गीत मेरी आज रो क्यों रही है और बताएगी भी नहीं।
कोई बात नहीं है श्लोक। ये श्लोक घबराता हुआ अलमारी के पास दौड़ता है और उसे खोल रुमाल निकालता है और कपड़े में लिपटे हुए कुछ खत अलमारी से नीचे गिरते हैं, जिसे श्लोक उठाता है और देखता है कि वो खत गीत ने लिखे हुए हैं।
अरे वाह, गीत तो बड़ी रोमांटिक हो रही है। मैं यहाँ और खत भी यहाँ। थोड़ा सा पढ़ लेता हूँ।
श्लोक चुपके से खत पढ़ता है तो उसके होश उड़ जाते हैं। खत के आखिर में लिखा था ऑलवेज इन योर लव तुम्हारी गीत मिस्टर आर.
आर, पर मेरा नाम तो ऐसे है, यानी कि वो गाना, वो पुकार, वो गीत किसी और के लिए?
तेरा इंतज़ार है आजा। सोना सोना, लम्हा लम्हा, मेरी राहें तन्हा तन्हा, आकर मुझे फिर थाम लो।
Next part coming soon.
Sharma Sharma Sharma. अब शर्मा राइटर ने इस छोटी सी कहानी को भी इतने सस्पेंस में रख दिया। अरे शर्मा जी, आप कितना तड़पाओगी इस फैमिली को, वो बेचारा कितना वेट कर रहे हैं और आप हो कि बस सस्पेंस पे सस्पेंस लाए जा रही हो। और पता है आपको, एक तो कमेंट भी कर रही थी नीचे, सस्पेंस घुसा दो इसमें, तो थोड़ा ध्यान रखिए, इतने सस्पेंस मत लाइए। और अब बता भी दीजिए कि आखिर क्या लिखा था उन खतों में, और ये मिस्टर आर कौन है, और क्या अभी भी ऐसा कुछ है कि जो राज श्लोक से छुपा हुआ है गीत की ज़िंदगी का, और गीत को इतना प्यार मिलने के बाद भी गीत की आखिर किसको पुकार रही थी। ऐसे ही ये बहुत सारे सवाल पे मेरे पास तो इनके जवाब नहीं है। आप शर्मा राइटर जानती हैं या आप उनकी फैमिली हो वो आप जानते हो। अगर आप जानते हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए इन सब के आंसर और भी आपके सवाल या उसके उत्तर जो भी आप जानते हैं कि आगे क्या होने वाला है। और anim family vlog देखते रहिए, रोज़ कहना पड़ता है आप सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हैं, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कराओ यार, बहुत तेज़ी से इस चैनल को ग्रो कराओ, है ना। और ठीक है, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखिए। Hello anim family, welcome back to our new blog. और आज के इस ब्लॉग में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ श्लोक का दीवाना दिल। नहीं, मैं मजाक कर रही हूँ, मैं आपके लिए यहाँ एक सस्पेंस को खोलने आई हूँ जो पिछले ब्लॉग में सस्पेंस रह गया था कि आखिर इतने प्यारे श्लोक को छोड़कर गीत किसे चिट्ठियाँ लिख रही है। तो देखते हैं, आगे की कहानी जानते हैं। चलिए देखिए पहले, फिर मिलती हूँ उसके बाद।
सुन रहा है ना तू, रो रही हूँ मैं, सुन रहा है ना तू। श्लोक गीत के पास जा रहा होता है। गीत बिस्तर पर बैठकर रो रही थी। श्लोक के जाते ही गीत अचानक से कुछ छिपा लेती है।
गीत, बात क्या है?
क्या बात है? अब श्लोक, मैं क्या गुनगुना भी नहीं सकती?
गुनगुना सकती हो मगर ये खत कौन है तुम्हारी ज़िंदगी में गीत जो अभी भी मुझे तुमसे ये उम्मीद तो नहीं थी।
और श्लोक गीत के सामने ढेरों खत बिखेर देता है। ओह, ये खत। गीत उन खतों को देखकर नम आंखों से मुस्कुराती है।
Always in your love mister R. आखिर कौन है यार? हे बेबी, डोंट क्राई ना। देखो, अगर तुम किसी और से प्यार करती हो तो इट्स ओके, मैं तुम दोनों को मिलवाऊंगा। बताओ मुझे कौन है वो, और तुम पीछे क्या छिपा रही थी?
श्लोक गीत के पीछे देखता है तो वह अपने नीचे टीवी का रिमोट छिपाकर बैठी थी।
रिमोट? ये तुम क्यों छिपा रही थी?
श्लोक टीवी ऑन करता है तो चौंक जाता है। टीवी पर मूवी स्टार की तस्वीर चल रही थी।
मिस्टर आर यानी रणबीर कपूर। श्लोक, पहले तो रणबीर और आलिया की शादी हो गई और अब आलिया प्रेग्नेंट है। मुझे हमेशा लगता था कि रणबीर की शादी मुझसे होगी। मुझे दर्द हो रहा है श्लोक। मैंने तो रणबीर का इंतज़ार भी किया था। मेरा रणबीर। आलिया, तूने उसे मुझसे चुरा लिया। <laughs> ये सुन श्लोक अपना माथा पीट लेता है।
हे राम, ये आफत भरी लड़की इतनी देर से अपने इमेजिनरी लव के लिए रो रही थी। और ये खत मिस्टर एस के लिए? ये फिर शाहरुख के लिए होगा ना?
गीत वो खत देख और रोने लगती है। नहीं, सलमान के लिए। वो अब मेरी शादी हो गई ना तो मैं सलमान से कैसे शादी करूँ?
वाह गीत वाह, शाबाश, मेरी पत्नी इतनी फिल्मी है, और कोई खत बचा है क्या?
हाँ ये रहा मिस्टर एच, यानी ऋतिक। पता है श्लोक, मैं तो बचपन से ही ऋतिक जैसी बॉडी वाला लड़का चाहती थी, पर खैर।
अच्छा जी, पर अब तुम्हें तो यही मिला है, और मुझमें और सलमान में एक चीज़ कॉमन भी है, हमारे नाम का एस। <laughs>
श्लोक, तुम भी ना मुझे रोने भी नहीं देते, मुझे मेरे प्यार के लिए रोने तो दो।
अच्छा अच्छा चलो बाबा, ओके, तुम रो, मैं भी तुम्हारे साथ रहूँगा। आखिर पत्नी का साथ देना ही तो पति का काम होता है।
और गीत फिर से गुनगुनाने लगती है। ये राता लंबिया लंबिया रे, कटी तेरी संगिया संगिया रे।
मेरी झल्ली गीत।
श्लोक हंसता हुआ गीत को सीने से लगा लेता है। और अब आप भी हमारी कहानियों को अपने दिल से लगाकर ज़्यादा से ज़्यादा देखें। kahaniyan देखने के लिए love city पर जाएँ और कहानियों के एक्स्ट्रा मोमेंट्स देखने के लिए देखिए anim family vlog.
आपको वीडियो देख के समझ आ गया होगा कि ये हर उस लड़की की कहानी है जिसके फेवरेट बॉलीवुड स्टार कहीं और शादी कर लेते हैं। और आपके फेवरेट बॉलीवुड स्टार कौन से हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, और अगर नहीं है तो छोड़िए, आपके अपने एनिम स्टोरीज love city के कैरेक्टर्स को प्यार कीजिए। वो कितने सुंदर सुंदर और अच्छे कैरेक्टर्स हैं जिनको आप पहले से भी बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, और आगे भी उनको ऐसे ही प्यार करिए। और आप तो जानते ही हैं कि हम, हमारा काम जो है, हमारा मुख्य काम प्यार बांटने का है, और प्यार अगर आपको बटोरना है तो आपको आना पड़ेगा anim story love city Kaka TV के साथ साथ anim family vlog पर, और मैं मिलती हूँ आपको इसी चैनल पर। लेकिन आपसे दोबारा मिलने के लिए अभी मुझे जाना होगा, तो मुझे इजाज़त दीजिए और मैं मिलती हूँ आपसे अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।
और हाँ, एक बात मैं बहुत ज़रूरी बोलना भूल गई थी, जो मैं रोज़ बोलती हूँ, भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और अपने अमूल्य कमेंट्स, आपके बहुत प्यारे प्यारे शब्द जो आप कमेंट्स में लिखते हैं वो भी लिख दीजिए। Keep watching, keep supporting and thanks for watching.
Hello anim family, welcome back to our new vlog. दोस्तों, प्यार तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन दुनिया में भी ना होकर जो अपने प्यार को जिंदगी दे दे, ऐसी मोहब्बत हर किसी को नहीं मिलती। तो प्यार के एक ऐसे ही रूप को हमारी आज की ये कहानी दिल की एक दुनिया मुकम्मल करती है। तो आइए देखते हैं कि कहानी में क्या है, और हाँ, जल्दी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए।
एक दिल की दुनिया। एक लड़का दूर खड़ा एक लड़की को देख रहा था। वह लड़की बच्चों के साथ खेल रही थी और बहुत मस्ती कर रही थी। उसे यूँ देखकर उसके चेहरे पर एक मुस्कान बिखर जाती है। आखिर उसकी मुस्कान जो उसके सामने थी।
कितनी अच्छी लगती है यह हँसी तुम्हारे चेहरे पर। ऐसा लगता है जैसे चारों तरफ़ रोशनी फैल गई हो। ऐसी ही रोशनी बनकर तुम दो साल पहले मेरी ज़िंदगी में आई थी और आते ही मेरी ज़िंदगी को देखने का नज़रिया ही बदल दिया। ये सिखा दिया कि दुनिया में सिर्फ़ हमारा ही दुख सबसे बड़ा नहीं है, हमसे भी ज़्यादा दुख लोगों की ज़िंदगी में है। लेकिन दुख बढ़ जाने का मतलब ये नहीं है कि खुशियाँ हमारी ज़िंदगी से हमेशा के लिए चली गई। वो बस छुप सी जाती हैं, जिन्हें हमें फिर से ढूंढना पड़ता है अपने अंदर, अपने आसपास। और मुझे मेरी खोई हुई खुशी तुम में मिल गई। आज भी याद है मुझे वो दिन जब मैं तुमसे पहली बार मिला था, वो भी कैसी हालत में।
एक लड़का पहाड़ी पर खड़ा था। उसे देखकर लग रहा था कि जैसे उसकी पूरी दुनिया उजड़ गई है और इसी वजह से वह अपनी ज़िंदगी खत्म करने जा रहा था। वह ऐसा कर भी देता अगर वह एक आवाज़ उसे ना रोकती। रुको। उस लड़के के बढ़ते कदम रुक जाते हैं और वह पलट कर देखता है। एक लड़की दौड़ते हुए उसके पास आ रही थी। वह उसके पास आकर खड़ी हो जाती है। मैं जानती थी कि तुम कोई गलत कदम उठाने जा रहे हो, इसलिए इसलिए मैं तुम्हें पीछे आधे घंटे से फॉलो कर रही हूँ। तुम तुम पागल हो क्या? भगवान ने हमें ज़िंदगी जीने के लिए दी है और तुम उसे ऐसे ही खत्म कर रहे हो। तुम्हारी नज़रों में ज़िंदगी की कोई अहमियत नहीं है।
तुम हो कौन और जानती क्या हो मेरे बारे में? मेरी ज़िंदगी में बचा ही क्या है जिसके लिए मैं जीऊं? मेरा पूरा परिवार, मेरी माँ, पापा, भाई, तीनों एक कार एक्सीडेंट में मारे गए। मुझे हमेशा के लिए अकेला छोड़कर चले गए। इसलिए जाओ यहाँ से, मुझे अकेला छोड़ दो। और तुम होती कौन हो मुझे रोकने वाली?
कोई नहीं होती, लेकिन मैं तुम्हें ऐसा करने नहीं दूँगी। इस वक्त तुम्हें अपना दुख सबसे बड़ा लग रहा है ना? लेकिन दुनिया में तुमसे कहीं ज़्यादा दुखी लोग हैं, पर वह अपनी ज़िंदगी ऐसे तो नहीं खत्म कर लेते हैं।
वह उसका हाथ पकड़ती है। चलो मेरे साथ।
ये क्या कर रही हो तुम? कहाँ ले जा रही हो मुझे?
वे दोनों एक अनाथ आश्रम में जाते हैं। देखो इन बच्चों को, इनमें से कितने ऐसे हैं जिन्होंने अपने माँ बाप को कभी देखा भी नहीं। तो किसी ने इन्हें पैदा करते ही छोड़ दिया। तो क्या करना चाहिए इन्हें? मर जाना चाहिए? इसे देखो, तुम कितने लकी हो। कम से कम अपने पैरों से चल सकते हो। यह तो वह भी नहीं कर सकता। तो क्या करे ये? जान दे दे अपनी। मैं छह साल की थी जब मेरी माँ मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़कर चली गई। मेरे पापा ने दूसरी शादी कर ली। दूसरी माँ ने मुझे प्यार करना तो दूर, बल्कि यहाँ छोड़ दिया। तो इसका मतलब तो मेरे पास जीने की कोई वजह ही नहीं है। मुझे तो मर जाना चाहिए। ज़िंदगी अगर खुद को खत्म करने की हज़ार वजह देती है तो कहीं ना कहीं जीने की एक वजह ज़रूर छुपा देती है। बस ज़रूरत होती है उसे ढूँढने की। वह लड़का उस लड़की की हर बात चुपचाप सुन रहा होता है और उसे देख रहा होता है। वह बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। अगली सुबह वह लड़की ऑर्फनेज से बाहर जा रही होती है। उसे वह लड़का बाहर ही खड़ा देखता है। वह लड़का उसके पास आता है।
थैंक्स.
वह लड़की उसकी तरफ़ देखती है।
कल तुमने मुझे एक बहुत बड़ा गलत कदम उठाने से रोक लिया। तुमने सही कहा, दुनिया में सिर्फ़ हम ही दुखी नहीं है, और लोग भी हैं जो हमसे कहीं ज़्यादा दुखी हैं। हालातों से हार कर खुद को खत्म कर लेना बहादुरी नहीं, बल्कि बुजदिली होती है। हमें खुशी खुद ढूंढनी पड़ती है, अपने आसपास, अपने अंदर।
वह लड़की उसे देखकर मुस्कुरा देती है।
हाय, I am Raj.
हाय, मुस्कान। धीरे धीरे उनकी फ्रेंडशिप हो जाती है। राज रोज रोज ऑर्फनेज आ जाया करता था। वहाँ के बच्चों से उसकी भी दोस्ती हो गई थी। उन सबके और मुस्कान के साथ राज बहुत खुश रहता था। अब वही उसकी दुनिया थी। धीरे धीरे राज को मुस्कान से प्यार हो गया, लेकिन उसने अभी तक उसे बताया नहीं था।
जिस दिन मैं अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊँगा, उस दिन तुम्हें अपने दिल की बात बताऊँगा। आज वो दिन आ गया है मुस्कान, मुझे जॉब मिल गई है। आज मैं तुम्हें अपने दिल की बात ज़रूर बताऊँगा।
वह उसके पास जाता है।
मुस्कान,
वह उसकी तरफ़ पलट कर देखती है।
मुझे जॉब मिल गई।
सच? I am so happy for you.
तुम आज शाम को फ्री हो?
हाँ, क्यों?
मेरे साथ चलोगी? वहीं जहाँ हम पहली बार मिले थे।
चलूँगी, पर कोई खास बात है क्या?
नहीं, बस ऐसे ही।
ओके। शाम को दोनों पहाड़ी के पास होते हैं। कितनी खूबसूरत जगह है ना ये।
और मेरे लिए तो कुछ ज़्यादा ही।
क्यों?
क्योंकि यहाँ मुझे मेरे जीने की वजह मिली, यहाँ मुझे तुम मिली।
मुस्कान उसकी तरफ़ देखती है, राज अपने घुटनों पर बैठ जाता है और मुस्कान की तरफ़ अपना हाथ बढ़ाता है।
मुस्कान, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, जी तो सकता हूँ, पर जीना नहीं चाहता तुम्हारे बिना। तुम्हारी आँखों में हर पल खुद को देखना चाहता हूँ। मुझसे शादी करोगी?
मुस्कान की आँखों में खुशी के आँसू आ जाते हैं और वह उसके हाथ पर अपना हाथ रख देती है। हाँ राज, करूँगी। मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ और बहुत प्यार करती हूँ। दोनों एक दूसरे के गले लग जाते हैं। थोड़े दिनों में उनकी शादी हो जाती है। वह एक खुशहाल ज़िंदगी जीने लगते हैं। प्यार के रंगों से भरी, खूबसूरत सपनों से सजी। एक दिन राज और मुस्कान गार्डन में होते हैं। राज मुस्कान की गोद में अपना सर रखकर लेटा था। तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो ना?
क्यों? तुम्हें शक है?
नहीं, शक नहीं है। डर है कि अगर कभी मुझे कुछ हो गया तो तुम क्या करोगे? राज उठकर बैठ जाता है।
ये कैसी बातें कर रही हो तुम? मैं तुम्हें कभी कुछ नहीं होने दूँगा। दोबारा ऐसा कभी मत कहना।
अच्छा नहीं कहूँगी, लेकिन फिर भी मुझसे वादा करो कि अगर मुझे कभी कुछ हो गया तो तुम कभी उदास नहीं रहोगे, क्योंकि तुम्हें दुखी देखकर मैं भी खुश नहीं रह पाऊँगी। दोनों एक दूसरे के गले लग जाते हैं। एक साल बाद मुस्कान एक बेटी को जन्म देती है। उसका नाम उन्होंने शिवी रखा था। शिवी के आने के बाद उनकी ज़िंदगी खुशियों से भर गई थी। ऐसे ही उनकी ज़िंदगी के तीन साल और बीत गए। एक दिन शिवी अचानक बेहोश हो गई। डॉक्टर ने बताया कि उसके दिल में छेद है और हार्ट ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा। वह लोग बहुत परेशान रहने लगे। एक दिन मुस्कान घर पर थी कि हॉस्पिटल से राज को फ़ोन आया कि शिवी की तबीयत अचानक खराब हो गई है। वह जल्दी में घर से निकलती है, पर रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया। राज ऑपरेशन थिएटर के बाहर है और अंदर मुस्कान का ऑपरेशन चल रहा है। थोड़ी देर में डॉक्टर बाहर आते हैं।
ब्लीडिंग बहुत बढ़ गई थी, इस वजह से अब उनके पास ज़्यादा वक्त नहीं है। I am sorry, आप उनसे मिल लीजिए।
राज के हाथ पैर काँप जाते हैं। वह मुस्कान के पास जाता है और उसके पास सर रखकर रोने लगता है। मुस्कान हॉस्पिटल के बेड पर अपनी चंद बची सांसों को जी रही थी। क्यों रो रहे हो?
तुम बहुत बुरी हो, तुम भी जा रही हो मुझे छोड़कर।
कहीं नहीं जा रही मैं। तुम्हारे पास ही रहूँगी हमेशा। हमारी बेटी में उसका दिल बनकर। सारी दुनिया कहेगी, एक दिल के लिए दुनिया दे दी। मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूँगी। बस खुली आँखों से नहीं दिखूँगी, पर आँखें बंद करते ही आ जाऊँगी। यह कहते ही वह अपनी आँखें बंद कर लेती है। शायद इस दुनिया से उस दुनिया का सफ़र तय करने निकल चुकी थी।
पापा जल्दी चलिए, सब वेट कर रहे हैं।
हाँ चलो।
सब बच्चों के साथ शिवी केक काट रही थी और सब मुस्कान की फ़ोटो के आगे कैंडल्स जला रहे थे। रात में राज उसी पहाड़ी पर होता है जहाँ वह मुस्कान से पहली बार मिला था।
तुमने ठीक कहा था, तुम हो, कहीं नहीं गई तुम, आज भी मेरे पास हो।
वह अपनी आँखें बंद कर लेता है, उसे मुस्कान का मुस्कुराता चेहरा दिखता है।
हैप्पी बर्थडे मुस्कान।
तेज बारिश में मयंक खोया खोया सा चल रहा था। ना उसे अपनी लड़खड़ाती चाल की खबर थी, ना ही अपने बेहाल हाल की। तभी सामने से आ रहे एक कपल पर मयंक की नज़र पड़ती है।
तो कितना प्यार करती हो तुम मुझसे?
इतना कि मैं तुम्हारे लिए जान भी दे सकती हूँ।
अच्छा जी तो वक्त आने पर मांग लूँगा तो मना तो नहीं करोगी।
अभी मांग कर देख लो, मर जाऊँगी पर तुमसे किया वादा ना तोड़ूँगी। मयंक ये सब ध्यान से देख रहा था कि तभी वह चलकर उनके पास जाता है और लड़के को जोरदार एक तमाचा लगाता है।
अब बताओ भाई, ऐसे भी क्या कोई राह चलते हुए लोगों को मारता है? Very bad Mayank, very bad. I mean दिखने में मयंक इतना अच्छा है और हरकतें गुंडों के जैसी हैं। मेरी तो एक्साइटमेंट भाई बढ़ती जा रही है। चलो अब आगे देखते हैं और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए।
अरे क्या बदतमीजी है भाई, ये क्या तरीका है? हो कौन तुम?
छोड़ो मेरे बॉयफ्रेंड को। लड़की जब मयंक के पास आती है तो मयंक उसे भी आँख दिखाकर रोक देता है।
डोंट, दोबारा ये करना मत।
दोनों लोग बस उसे आश्चर्य से देखे जा रहे थे।
प्यार में जान देना ज़रूरी नहीं है, प्यार में साथ जीना ज़रूरी है। और तुम लड़की अपना प्यार साबित करने के लिए जान ही दे दोगी तो फिर प्यार कहाँ से करोगी? मरने के बाद रूहें सिर्फ़ तंग और बेचैन करती हैं, प्यार नहीं करती, समझी?
ये कहकर मयंक आसमान की ओर देखकर जोरों से रोने लगता है।
आ शिवानी, अपनी रूह से कब आज़ाद करोगी तुम मुझे? मैं खुद को माफ़ नहीं कर पा रहा हूँ।
मयंक वहीं बारिश में ही बैठकर रोने लग जाता है। तभी दोनों लड़का लड़की मयंक के पास आते हैं। क्या हुआ भैया, कौन सा दर्द छिपाए हुए हो?
इतनी अच्छी बात कह दी है ना मयंक ने कि मैं तुम्हारे लिए जान भी दे सकता हूँ या जान भी दे सकती हूँ। तो भाई किसी के लिए जान देने वाले, ये कहानी आपके लिए ही है। तो चलिए देखते हैं कहानी को और भी आगे।
शिवानी और मयंक बारिश में सड़क पर भीगते हुए जा रहे थे, एक दूसरे से चिपक कर चल रहे थे। मयंक, जिस तरह ये बिजली कड़क रही है उसी तरह मेरा दिल तुम्हारे लिए बहुत धड़कता है।
<laughs> कितनी फिल्मी हो तुम।
मयंक शिवानी की बचकानी बातों को अनसुना कर उससे अपना हाथ छुड़ाकर आगे निकल जाता है। अब तुम ऐसे मुँह फेरोगे मुझसे? हम्म, देखना, एक रोज चली जाऊँगी ना और तुम पलट कर देखोगे तो भी नज़र नहीं आऊँगी।
<laughs> कितनी नौटंकी है ये। जाओ जाओ, चली जाओ। हर बार कहती हो चली जाऊँगी और जाती ही नहीं हो।
जिस दिन मर गई ना तो भूतनी बनकर तंग करूँगी।
मैं भूतनी से प्यार कर लूँगा, पर तुमसे ना बाबा ना।
शिवानी रूठ कर पलटते हुए दूसरी ओर चलने लगती है। हो आसमां मिला ज़मीं को मेरी, आधे आधे पूरे हैं हम। तेरे नाम से मेरी ज़िंदगी लिख दी मेरे हमदम। हाँ सीखा मैंने जीना जीना कैसे जीना।
ऐसे वक्त पर भी गाना ही गा रही है।
चलते चलते शिवानी थोड़ी आगे आती है कि वहाँ कुछ मंचले शिवानी को घेर लेते हैं। मयंक, हेल्प, बचाओ, मुझे बचाओ। मयंक शिवानी की आवाज़ सुनकर मुस्कुरा देता है।
आ गई ना लाइन पर, बड़ी रूट कर गई थी। अब वहाँ जाकर फिर नाटक कर रही है।
मयंक इठलाता हुआ शिवानी की आवाज़ की ओर बढ़ता है और जैसे ही उस ओर देखता है, मयंक की दुनिया एकदम उजड़ जाती है। बारिश में उस सड़क पर पड़ा था शिवानी का शरीर, जिसके पेट से बेहिसाब खून बह रहा था। खून बहता हुआ मयंक के पाँव तक आता है और उसके कदम लड़खड़ा जाते हैं। वह दौड़कर शिवानी के पास जाकर गिर जाता है और उसे सीने से लगा लेता है।
शिवानी, ये कैसे हुआ?
थोड़ी देर पहले मंचलों ने लूटपाट पर शिवानी को छेड़ना शुरू कर दिया था, मगर जैसे ही वह चिल्लाने लगी थी, उन्होंने घबराकर शिवानी को चाकू मार दिया और भाग गए। मयंक, अब तो तुम्हें मेरी रूह से ही प्यार करना होगा। मैं बस तुम्हारी होकर जी और तुम्हारी होकर ही मरूँगी और तुम्हारी होकर ही मर रही हूँ।
नहीं शिवानी, नहीं नहीं।
हाँ हाँ सीखा मैंने जीना जीना, कैसे जीना। और शिवानी मयंक की बाहों में ही दम तोड़ देती है। एक सच्ची मोहब्बत ने दम तोड़ दिया था।
नहीं शिवानी, ये क्या कर दिया तुमने? तुम तो चली गई और मुझे कैद करके अपने साथ ले गई।
मयंक की दास्तां सुन वो लड़का लड़की भी रोने लगते हैं।
याद रखना, प्यार में मरना नहीं, साथ जीना सीखो।
मयंक उठकर चलने लगता है, तभी उसे महसूस होता है कि शिवानी ने उसका हाथ थामा है। दोनों एक दूसरे की ओर देखकर मुस्कुराते हैं।
आ गई तुम?
मैं तो यहीं थी हमेशा तुम्हारे आसपास। हम्म सच्ची सी है ये तारीफें, दिल से जो मैंने करी है, तू जो मिला तो सजी है दुनिया मेरे हमदम।
ओ my God, Mayank के उस गुस्से के पीछे इतनी दर्द भरी कहानी छिपी थी, ये तो हमको पता ही नहीं था। लेकिन जो भी हो, कहानी बहुत मस्त है और ऐसी ही और भी अच्छी अच्छी kahaniyan हम लेकर आएंगे इसी सीरीज के अंदर, प्यार तूने किया किया, और कहाँ पर, anim family vlog पर। और भी इस चैनल पर बहुत कुछ मिलता है। और हाँ, कहानी के पीछे की कहानी भी यहाँ दिखाई जाती है और कहानी के लिए आपको जाना पड़ेगा love city, anime stories, Kaka TV, horror city और एसएसजी एनिमेशन पर। और मुझसे मिलने के लिए, कहानियों के पीछे की कहानी जानने के लिए और प्यार तूने किया किया में शॉर्ट love story जानने के लिए आना पड़ेगा anim family vlog पर। तो देर किस बात की भाई, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे दोस्तों के साथ जो जान दे भी सकते हैं। और ठीक है, बाकी मैं मिलती हूँ आपसे अगले व्लॉग में। Keep watching, keep supporting and thanks for watching. अपना ध्यान रखिए और बाय बाय।
शादी के घर में दुल्हन बनी हुई सीता आईने के सामने बैठकर अपने आंसुओं से कुछ और ही कह रही थी। दिल में है प्यार तेरा, होठों पे कितवा, झूठ बोले जो उसे काट खाए बिछवा, एक था बुल एक थी बुलबुल। तभी कमरे में सीता की सखियां हंसती खिलखिलाती सी अंदर आती हैं। अरे सीता, आज के दिन भी ऐसा गाना? चलो चलो, इसे अभी अकेला छोड़कर हम दूल्हे को देखने चलते हैं। दरवाजे से अंदर आ रहे दूल्हे शर्मन का भी चेहरा एकदम उतरा हुआ था, जैसे शादी के इस घर में मातम छा रहा हो। सीता को दुल्हन बनाकर शर्मन के बगल में बिठा दिया जाता है।
सीता, तो आखिर क्या सोचा है तुमने? अगर आज ये शादी हो गई तो फिर मैं कभी भी अपने आप को माफ नहीं कर पाऊंगा।
ये सुनते ही सीता फूट फूट कर रो पड़ती है। शर्मन, शर्मन मुझे माफ कर दो, माफ कर दो शर्मन, मुझे नहीं हो पा रहा मुझसे, I am sorry.
जहां सीता और शर्मन शादी के इस मंडप में एक दूसरे के नाम अपनी ज़िंदगी करने को थे, वहीं आखिर सीता शर्मन से क्यों कह रही है कि उससे नहीं हो पा रहा? आखिर सीता से क्या नहीं हो पा रहा? वही मेरी तो एक्साइटमेंट बढ़ती ही जा रही है और आपकी भी बढ़ रही है ना। तो आइए देखते हैं कि आगे उससे क्या नहीं हो पा रहा और हमारी आज की इस कहानी में क्या ट्विस्ट और टर्न्स हैं।
कुछ दिन पहले पूरी दुनिया के सामने शर्मन सीता को अपने दिल का हाल बताता है।
सीता, I love you. मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, बहुत प्यार, और मैं ये पूरी जिंदगी बस मेरी सीता का शर्मन बनकर ही गुजारना चाहता हूँ।
सीता के सामने घुटने पर बैठे हुए शर्मन ने बड़ी ही फीलिंग्स भरे अंदाज में अपने प्यार का इजहार किया था। शर्मन खड़े हो, देखो सब देख रहे हैं, मुझे ये शर्मिंदा ना करो शर्मन।
क्या मेरे प्रपोज करने से तुम शर्मिंदा हो रही हो सीता? पर आखिर क्यों? तुम्हें क्या ऐसा लगता है कि मैं तुम्हें खुश नहीं रख पाऊंगा?
नहीं नहीं शर्मन, नहीं, तुम बहुत प्यारे हो और मैंने ही तुम्हें कभी उस नज़र से नहीं देखा, क्योंकि वो मैं मैं वो
छन से जो टूटे कोई सपना, जग सूना सूना लागे। तो ऐसा ही होता है ना दोस्तों, जब आप किसी को बिल्कुल टूट कर प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और वो आपको एक झटके में बोल दे मैं आपसे प्यार नहीं करता, मैं आपसे प्यार नहीं करती, तो भाई उस समय क्या लगता है ना, तो यार ऐसा मत किया करो, ऐसा करते ही क्यों हो, बताओ ना क्यों करते हो ऐसा। चलो अब आगे देखते हैं।
बोलो सीता, क्या कह रही हो? बोलो।
मैं मैं किसी और से प्यार करती हूँ और वो तुम्हारा ही दोस्त रौनक है। ये सुन शर्मन को झटका लगता है, तभी रौनक भीड़ में से निकलता है।
क्या सीता, ये क्या कह रही हो तुम? पर मैं तो तुमसे प्यार नहीं करता, तुम पर सिर्फ़ शर्मन का हक है।
क्या? नहीं रौनक, ऐसा मत बोलो, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। मगर रौनक सीता को ठुकरा देता है और सीता उजड़े चमन की तरह लड़खड़ाती हुई रोती सी वहाँ से जाने लगती है। छन सी जो टूटे कोई सपना, जग सुना सुना लागे, जग सुना सुना लागे, कोई रहे ना जब अपना।
देखा दोस्तों, दुनिया कितनी गोल है। शर्मन के प्यार को सीता ने ठुकराया और सीता के प्यार को रौनक ने ठुकरा दिया। यही ज़माने का दस्तूर है और सदियों से चलता आ रहा है।
शर्मन से अपनी सीता का गम देखा नहीं गया और वह रौनक के पास गया।
दोस्त प्लीज़ सीता का प्यार अपना ले, मैं उसे ऐसे उदास नहीं देख सकता। नहीं शर्मन, सीता सिर्फ़ तुम्हारी है। वैसे भी मैं बहुत दूर जा रहा हूँ और शायद लौट कर फिर ना आ सकूँ, मगर मेरे जाने से सीता तुम तक ज़रूर आएगी। रौनक नहीं।
पर रौनक वहाँ से चला जाता है और अगले दिन सीता और शर्मन को दिल दहलाने वाली खबर मिलती है। नहीं,
नहीं।
प्यार तूने यह क्या किया। ओ माय गॉड, इस कहानी में कितनी सारी परतें हैं भाई, मैं बहुत एक्साइटेड हो रही हूँ। चलो अब देखते हैं आगे।
सीता रोते हुए शर्मन के सीने से लगी हुई थी। रौनक की ऐसी मौत कैसे हो गई शर्मन? वो चला गया मुझे छोड़कर।
वो दोस्त होकर भी छिपाए हुए था कि उसे कैंसर था सीता। कैंसर ने हमारे रौनक को निगल लिया सीता।
रौनक का लास्ट मैसेज यही था कि उसकी आखिरी इच्छा है कि मैं तुमसे शादी करूँ। और सीता शर्मन को गले लगाती है। शर्मन, मैं तुमसे शादी करने पर भी रौनक को नहीं भूल पाऊँगी। नहीं हो पा रहा है, मैं रौनक की आखिरी इच्छा नहीं पूरी कर पा रही हूँ।
सीता, होश में आओ। तुम क्या चाहती हो वो ज़रूरी है। मेरा प्यार तुम्हें हासिल करना नहीं है, तुम्हारा साथ पाना है, और साथ तो दोस्ती में भी हो सकता है ना।
सच शर्मन?
हाँ सीता, आई लव यू. हर रिश्ते में हम दोस्ती निभाएँगे आखिरी दम तक।
और सीता शर्मन दूल्हा दुल्हन बने उस शादी के मंडप में पूरे जीवन भर दोस्ती की कसम खाते हैं और गले लगते हैं।
ऐसी कहानी यार, क्या बोलूँ इस कहानी के बारे में। प्यार दोस्ती है और इस लाइन को हमारी इस कहानी ने पूरा सिद्ध कर दिया है कि बिल्कुल प्यार दोस्ती ही होता है। सीता और शर्मन ने अपनी कहानियों से हमेशा आपको आनंदित किया है, है ना। और अब आपकी बारी है कि आप अपना भरपूर प्यार anim family vlog चैनल को दिखाएं और हमारी इस सीरीज़ को अपना बहुत प्यार दें। अब तो हम आपके लिए इस पर kahaniyan भी लाने लगे ना भाई, अब तो सब्सक्राइब करना बनता है ना, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए यार। इसके पीछे की kahaniyan भी दिखाती रहूँगी, लेकिन ऐसी ही कहानी मैं आपके लिए बनाकर लाती रहूँगी। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने ऐसे ही दोस्तों के साथ जो ये सब करते रहते हैं, और कमेंट्स कीजिए अच्छे अच्छे, ताकि मैं आगे आपके लिए और वीडियोस लेकर आ सकूं। तो मैं मिलती हूं आपसे अगले व्लॉग में। और हाँ, love city, anim story, Kaka TV, horror city, SSG animation, इन सभी चैनल को भी जल्दी जाइए सब्सक्राइब कर दीजिए। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप मुझे इंस्टा, फेसबुक पर पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। एनिम ग्रुप टीवी दोनों का हैंडल नेम है और आप मुझे वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बातें बहुत होगी, मैं मिलती हूँ आपसे नई कहानी के साथ, तब तक के लिए bye bye. Keep watching, keep supporting and thanks for watching. अपना ध्यान रखिए।